Hey guys, मैं हूँ Pooja आप देखने Beauty and Creativity आज की जो वीडियो आपको टाइटल से पता चली गया होगा It's about Shopping Hall जो मैंने First Cry से कुछ प्रड़क्स लिए हैं अपने बेवी के लिए वही मैं आपके साथ उनका रिव्यू शेयर करने वाली हूँ और इससे पहले भी मैंने First Cry Shopping Halls आपके साथ शेयर की हैं यह कापी helpful हो सकते हैं इस टाइम पे क्योंकि बेबी को जैसे बढ़ती ग्रोथ होती है उनकी तो बहुत साही चीजों के कपड़ों की जरुरत होती है और बहुत हर महीने जरुरत होती है और बाहर जाकर शॉपिंग करना बहुत ही रिस्की है तो First Cry तो सेवियर है आज के टाइम में Seriously मतलब First Cry सेना मेरी बहुत प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है आराम से शॉपिंग कर सकते हैं घर बैठे और प्रड़क्ट पसंद ही आता है तो आप उसे इजी ली रिटर्न कर सकते हैं तो इससे बहुत जादा हो जाती है और अगर उसका रिव्यू आप चेक कर पाते हैं बहुत सारे लोग रिबूज शेयर करते रहते हैं तो उसे आइडिया हो जाता है कि कौन से प्रड़क्ट हम और करें कौन से ने क्यूंकि सारी बहुत सारे ब्रैंट्स है और क्वालिटी भी आपको अलग अलग टाइप की मिलती है सारे प्रड़क्स का लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में मिल जाएगा अगर यह अभी अवेलेबल हुए तो इसका माटीरियल बहुत जादा थिक नहीं है जैसे ठंड में तो यह काम नहीं आएगा हल्की फुलकी जैसे ठंड से बचाने के लिए आप फुल का पहनाते है थोड़ी बहुत हावा चलती है तो उसे प्रटेक्ट करने के लिए अच्छा है अधर्वाइस यह सद्यों के लिए तो नहीं है और इसका जो प्राइस है दाट इस 2.99 रुपीज नेक्स्ट है बेबी हक का फुल स्लीज का स्वेट शर्ट यह थोड़ा सा पिंकिश कोरल कलर में है और इसके उपर जो यह आप डिजाइन देख रहे है ना यह कोई पेंटिंग नहीं है यह बहुत अच्छे से अंब्रॉइडरी की हुई है इससे पहले भी और भी स्वेट श जाए और खराबना हो जाए लेकिन यह वाश होने से विल्कुल खराब नहीं होगा जैसे हलकी फुलकी ठंडी शुरू हो गई है अभी तो उस वैदर के लिए एक दम पॉफेक्ट है थोड़ा सा वैसे वाम नहीं है लेकिन ठिक मटेरियल है और बहुत ही स्मार्ट लगता है जिसे बड़े बॉइस के लिए भी स्वेट शर्ट हमें मार्केट पे मिलती है तो बहुत ही स्मार्ट लगता है अगर आप इसके नीचे गोई ट्रैक पैंट पहना आते है और उपर से पहनते तो बेबी के बहुत स्मार्ट है और इसमें इसमें इसरा की साइड में बटन्स जिससे की बेबी के नेक में वो पसे नहीं टाइट नहीं रहे पहनाने में अंकमफटेबल नहीं लगे और इसका प्राइस है 499 लेकिन डिसकाउंट चलता रहता है थोड़ा बहुत कभी कम जादा होता रहता है तो आप चाकर चेक कर लीजेए जैसे मैं आपको बताया कि जो कि क्वालिटी मुझे अच्छी लगी सॉफ्ट है थोड़ी बहुत जैसे हलकी फुलकी ठंड चुरू हो जाती है उसमें आप इसको पहना सकते हैं और तीन कलर इसमें अवेलेबल नहीं रेड ग्रीन ब्लू और तीनों बहुत ही स्मार्ट लगते हैं और बहुत ही कमफटेब नेक्स्ट अगेन यह टांगो ब्रैंड की फुल लेंथ पैंट से यह बीस के ऊपर बियर बना हुआ है ब्लू कलर में है और यह इसका प्राइस है 165 रुपीस इसमें आपको और बी कलर मिल जाते हैं मैंने येलो भी मंगाया था वो मैंने रिटर्न कर दिया है सेम क्वालिट अगेन यह ब्लू कलर की प्लेन है थोड़ा सा नीचे डिजाइन बना हुआ है यह बेबी हखी है बेबी हखी है यह ब्लू कलर की और इसका है 249 MRP है जैसे माटीरल बाकी मैंने इनका बताया आपको लेगिंग्स का वैसा ही इसका माटीरियल है हलकी सी ठन शुरू होती है इसका माटीरियल भी कॉटन है और यह बी अगेन वैसे माटीरियल है जैसा मैंने आपको बाखी पैंट्स का बताया थोड़ा बहुत थिकनस का डिफरेंस हो सकता है लेकिन वाम इन में से पोई भी नहीं है और जो इसका प्राइस है ताट इस 219 रुपीज नेक्स्ट है यह अगेन यह कॉटन की है और इसके ओपर यह क्यूट से तीन कार्टून्स बने हुए है फ्रेंट्स लिखा हुआ यह भी ट्रैक पैंट है और इस साइस के अकॉर्डिंग एकदम पाफेक्ट है और इसका माटीरियल भी कॉटन है तो आट सट गाइस आरेली होप यह वीडियो के लिए हल्फूल रहे मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाय टेकर स्टी हैपी एंस्टी क्रियेटिव